Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी और pakistan के मशहूर पत्रकार Sohaib Chaudhary के बीच में एक जबरदस्त डिबेट। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट दमदार और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.
साथ कनाडा को खुलेआम सरेआम वार्न किया है इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने कि भाई जिस तरीके से रूल्स को वायलेट किया जा रहा है, वहां पे मंदिरों पे अटैक किया जा रहा है, इसको रोका जाए, ये किसी भी सूरत में एक्सेप्टेबल नहीं है। योगी आदित्यनाथ के हवाले से भी बात करेंगे और भी दो तीन बड़ी जबरदस्त खबरें हैं जिनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजिया जी, कैसी हैं आप?
वंदे मातरम, Bharat माता की जय, जय जगन्नाथ, हर हर महादेव, वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छी हूँ शोएब, आप बताएं।
मैं भी फिटफाट। आज आप एनर्जी में लग रही हैं, मतलब एक दो दिन पहले आपकी जरा तबीयत नहीं ठीक थी, देखने वाले भी जाहिर बात है जानते हैं तबीयत नहीं थी ठीक, लेकिन अब आप फिट लग रही हैं और बड़ी अच्छी बात है। <laughs> तो नाजिया जी, क्या कहना चाहेंगी आप?
हाँ।
इलेक्शन चल रहे हैं यूएसए में, स्टार्ट हो चुके हैं, आपके ख्याल से सबसे पहले तो आपकी ओपिनियन अगर ली जाए तो क्या समझती हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को आप बड़ी गहरी तरीके से देखती हैं, कौन सी पार्टी जीती नजर आ रही है और India के साथ कौन सा, मतलब आपको लगता है कि कौन सी पार्टी फेवर में रहेगी, रिलेशन बेहतर रहेंगे, ट्रेड बेहतर रहेगी?
अ, मैं मैंने जितना 2020 में अ, अमेरिका के इलेक्शन को मैंने अ, मतलब बहुत ज्यादा फॉलो किया था, 2024 में भी बहुत ज्यादा फॉलो कर रही हूँ। और जिस हिसाब से डोनाल्ड ट्रंप को मैं 2010 से फॉलो करती हूँ और मैं उनको बहुत बॉस के तरीके से मैं उसको मान उनको मानती हूँ, और जिस हिसाब से उनका एक प्रेजेंटेशन है, उनका एक ऑरा है, और बच्चों के प्रति वो जितना ज्यादा भावुक रहते हैं और अ, सबसे बहुत घुल मिल करके मिलते हैं, और बिल्कुल बहुत ही आउट स्पोकन है, बहुत ही अ, अ, जो बातें करते हैं वो बहुत क्रिस्टल क्लियर करते हैं।
ठीक है।
तो अगर मेरे परसेप्शन से, मेरे थॉट प्रोसेस से अगर पूछा जाए तो 2020 में भी मैंने कहा था कि ट्रंप को जीतना चाहिए, और इस बार 2024 में भी मैं कह रही हूँ कि ट्रंप को जीतना चाहिए। उनकी एक बात मैं जरूर बताना चाहूंगी जो चार दिन पहले हुई थी। अ, कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के बीच का जो इंडियन पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स होता है ना, वैसा ही कुछ दांव पेच दिखाई दे रहा था।
हाँ हाँ।
जैसे हमें इंडियन पॉलिटिक्स में बड़ा चटखारा और बड़ा मजा और बड़ी लज्जत दिखाई देती है, और पूरी दुनिया के जब मीडिया उसको कैप्चर करते हैं तो बड़े अच्छी अच्छी हेडलाइंस बनते हैं, तो उसी तरीके से जब अमेरिका में कमला हैरिस और डोनाल्ड ट्रंप के हम लोग इलेक्शन कंपेनिंग को देखें तो वो भी बड़े चटखारेदार था। उसी में एक बार कमला हैरिस ने, आज से सिर्फ आठ दिन पहले की बात है कि उन्होंने कहा था कि ट्रंप के जितने भी फॉलोअर हैं वो गार्बेज है। तो ट्रंप ने क्या किया कि वो गार्बेज की वैन में एक सैनिटेशन वाला कपड़ा पहन करके वो बैठ गए और कहें कि yes I am, yes I am.
<laughs>
तो मुझे ये जो उनका आउट स्पोकन और बहुत ज्यादा ओपन माइंडेड जो उनका है ट्रंप का, वो मुझे बहुत पसंद आता है। और अभी अभी जो सिनेरियो अमेरिका में इलेक्शन में है, जैसे Bharat में Modi और योगी की जोड़ी को बहुत सराहनीय किया जाता है, Modi और योगी की जोड़ी को बहुत पसंदीदा और प्रिय कहा जाता है, और एक कंपैटिबिलिटी दोनों की मिलती है, एक माइंड का जो अफेक्शन है जो दोनों का वो जैसे मिलता है Modi और योगी का, वैसे ही हम देख रहे हैं कि ट्रंप का और एलन मस्क का हम लोग देख रहे हैं कि बहुत अच्छी कंपैटिबिलिटी दिख रहा है।
हाँ, वो बाकायदा तौर पे ओपनली कंपेन करते नजर आ रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि बहुत बड़ी बात है। मैं देख रहा हूँ कि हर दो घंटे बाद, हर चार घंटे बाद ट्वीट आ रहा है एलन मस्क का, वो प्रॉपरली सपोर्ट कर रहे हैं कि अगर मतलब ट्रंप जीतेगा तो फिर ये इस मुजरिम को भी सजा मिलेगी, ये कानून में भी बेहतरी आएगी, इतना रिलीफ मिलेगा सिटीजन्स को, मतलब प्रॉपर कंपेन करते नजर आ रहे हैं। मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है, ये कोई छोटी बात नहीं है।
एंड मैंने आज, क्योंकि मैं एलन मस्क को और डोनाल्ड ट्रंप दोनों को मैं एक्स हैंडल पर फॉलो करती हूँ, और अ, मैंने आज सुबह सुबह जब देखा कि अ, Modi जी और योगी जी जब इलेक्शन कंपेनिंग कर रहे थे तो उ, उनकी ही तस्वीर में किसी ने डोनाल्ड ट्रंप और एलन मस्क की तस्वीर को एडिट कर दिया था, और डोनाल्ड ट्रंप ने लिखा है मुस्कुराते हुए कि ये किसने एडिट किया, हु एडिटेड दिस।
अच्छा।
तो वो भी मिलियंस में गया और मैंने उसको रीट्वीट भी किया है, और वो भी मेरे पास भी वो मिलियन में चला गया है।
ठीक है।
तो मुझे ये सारे नेचर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के बहुत पसंद आते हैं। अब अब मैं हम आते हैं सीरियस टॉपिक पर कि डेफिनेटली हमारे अ, Bharat के इलेक्शन।
ठीक है। इधर एक चीज, मतलब जाहिर बात है अभी आप ये बात स्टार्ट करने लगी हैं, मैं बिल्कुल खामोशी से सुनूँगा, लेकिन एक चीज जो मैंने नोट किया वो भी आप साथ ही कवर करिएगा कि इलेक्शंस अमेरिका में चल रहे हैं और मैंने ये देखा है कि वहाँ पे अ, अगर ट्रंप की बात करें तो वो भी दो तीन दिन पहले उन्होंने स्टेटमेंट दी कि भाई मैं हिंदुओं पे जो जुल्म हो रहा है उसके ऊपर, उसके खिलाफ मैं अपना कंपेन करूँगा, उन्हें प्रोटेक्ट करूँगा। बाकायदा कुछ विजुअल्स हैं जो कि स्क्रीन पे नजर आ रहे होंगे देखने वालों को, कुछ फोटोज हैं कि डोनाल्ड ट्रंप बाकायदा तौर पे हिंदुओं के साथ बैठे हैं, कम्युनिटी के साथ बैठे हैं, खाना खा रहे हैं, जमीन पे बैठ के खाना खा रहे हैं। यानी कि कहीं ना कहीं ये दिखता है कि इलेक्शन चाहे अमेरिका में है, लेकिन जरूरत है कहीं ना कहीं इंडियंस की या अ, हिंदू कम्युनिटी की कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा जरूरत है। तो इसके ऊपर भी साथ आप बात करिएगा। और दोनों पार्टीज को, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ट्रंप, वहाँ पे भी कोशिश की जा रही है और यहाँ पे भी कोशिश की जा रही है।
डेफिनेटली जरूर बात करूँ।
बिल्कुल, मैं इसको भी जरूर अ, अपने अपने स्टेटमेंट में और आपको समझाने के और आपके व्यूअर्स को समझाने की कोशिश करूंगी। अ, कहना स्टार्ट यहाँ से करते हैं कि दोनों कांटे का टक्कर है और एड़ी चोटी का जोर दोनों ने लगा कर रखा हुआ है, कमला हैरिस ने भी और डोनाल्ड ट्रंप ने भी। अब देखना यह है कि जैसे हमारे अ, आपके अ, pakistan में, हमारे Bharat में, एक हमारा Bharat एक देश है लेकिन कई स्टेट्स है। उसी तरीके से अ, अमेरिका एक देश है यूएस, और उसमें कई स्टेट्स हैं।
हाँ।
तो 538 जो है स्टेट्स, उसमें से 270 को जीतना पड़ता है, अ, तब जाकर के कोई वहां का इस पद पर बैठता है, प्रेसिडेंशियल रूल करता है। अब कमला हैरिस जो है वो कैलिफोर्निया से आती हैं, जहां पर 50 इलेक्ट्रॉल वोट होते हैं, और ट्रंप जो है वो फ्लोरिडा से आते हैं, तो वहां पर 30 इलेक्ट्रॉल वोट होते हैं। अब बहुत ही नेक टू नेक की लड़ाई है। और इस बार मैंने देखा है कि सेवन स्टेट को स्विंग स्टेट बनाया गया है। जैसे हमारे यहाँ का इलेक्शन और अमेरिका का इलेक्शन बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है।
ऐसे।
वो मसाला मिल रहा है हमें भी, लेकिन इलेक्शन करने का तरीका बिल्कुल डिफरेंट है। जैसे स्विंग स्टेट क्या होता है, जैसे एटलस इंटेल सर्वे के हिसाब से और भी बहुत सारे सर्वे रिपोर्ट के हिसाब से इस बार अ, सात स्टेट जो अमेरिका के हैं उसको स्विंग स्टेट कहा गया है। और अमेरिका में कौन कब जीतेगा और कैसे जीत जाएगा किसी को पता नहीं होता है। तो उसमें से जो सर्वे जो सर्वे रिपोर्ट्स निकलते हैं उसमें से उन स्टेट को चूज किया जाता है जहां से कोई जीत भी सकता है और कोई हार भी सकता है। तो ऐसे सात स्टेट्स चुने गए हैं। अब इसमें पेंस, पेंसिल्वेनिया जो है उस पर पूरे दुनिया की नजर है, पूरे दुनिया की नजर है, क्योंकि नेक टू नेक लड़ाई ट्रंप की भी है और नेक टू नेक नेक लड़ाई कमला हैरिस की भी है। अब क्योंकि हमारे हमारा जो जीडीपी है दुनिया पूरी दुनिया में, उसका 24% कंट्रीब्यूशन जो है वो अमेरिका से आता है। तो अमेरिका में जब इलेक्शन होता है तो इस पूरे दुनिया के स्टॉक मार्केट की नजर होती है, इस पूरे दुनिया के इकोनॉमी की नजर होती है, इस पूरे दुनिया के ट्रीटी और बायलैटरल रिलेशन वालों की नजर होती है, इस पूरे दुनिया में जैसे हम जी सेवन करते हैं या हम जी ट्वेंटी करते हैं या क्वाड करते हैं, तो इन सब की नजर जो होती है वो अमेरिका के इलेक्शन में होती है, क्योंकि जीडीपी का 24% कंट्रीब्यूशन एक छोटी बात नहीं होती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर कोई जियोपॉलिटिक्स को समझता है और इकोनॉमिक्स को पढ़ा है तो ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है।
डेफिनेटली।
अब बात आती है कि क्या कमला हैरिस उन तीन टॉपिक, वो तीन आइकॉनिक टॉपिक जिस पर इस बार 2024 का अमेरिका का इलेक्शन लड़ा गया है, क्या खरी उतरी है या डोनाल्ड ट्रंप उन तीन आइकॉनिक आइकॉनिक टॉपिक पर खरे उतरे हैं। अब लोग सोचेंगे कि ये आइकॉनिक टॉपिक है क्या। तो अमेरिका में सबसे ज्यादा इकोनॉमी को लेकर के बात हुई है इस बार, इमिग्रेशन को लेकर के बात हुई है, हेल्थ को लेकर के बात हुई है सबसे ज्यादा। क्योंकि जब से जो बाइडेन आए हैं तब से हेल्थ के मामले में अमेरिका कहीं ना कहीं पीछे गया है। जैसे कैंसर को लेकर के क्वाड की मीटिंग में भी, समिट में भी हमारे Bharat के आदरणीय प्रधानमंत्री ने बात किया था कि कैंसर को लेकर के हमें और भी ज्यादा सशक्त होने की जरूरत है और हेल्थ डिपार्टमेंट को हमें ये कहने की जरूरत है कि कैंसर को किस तरीके से खत्म किया जाए। अब आती है इमिग्रेशन की बात। तो इमिग्रेशन को लेकर के भी बिडेन के जमाने में, जब तक बिडेन जो बिडेन रहे हैं 2020 से 2024 तक में, तो जो भी इमिग्रेशन के प्रोसेस और लीगल प्रोसेस हुआ करते थे उसमें बड़ा फ्लेक्सिबिलिटी और बहुत ज्यादा दुविधाएं आ रही थी, जो लोगों ने गाहे बगाहे बड़े से बड़े मॉर्निंग टाइम्स कहिए या बड़े से बड़े चैनल्स कहिए, उन्होंने उसको छापा था और बताया था कि इमिग्रेशन में प्रॉब्लम आ रहे थे।
कवर किया।
इकोनॉमी, मैं इकोनॉमी को लेकर के जो बिडेन के जमाने को में कोई दुविधा नहीं खड़ा करना चाहूंगी, क्योंकि इकोनॉमी को उन्होंने संभाला है, ऐसा नहीं है कि नहीं संभाला है, डेफिनेटली संभाला है। और अमेरिका को जिस हिसाब से जो बाइडेन ने चलाया था 2020 से 2024 तक में, वो सराहनीय था। अपने किसी भी बायलैटरल रिलेशन और ट्रीटी के रिलेशन को उन्होंने डैमेज नहीं किया, उन्होंने रुइन नहीं किया।
बैलेंस लेके चले।
हाँ, बहुत बैलेंस, बायस नहीं था उनका कोई भी डिसीजन, हर डिसीजन उनके बैलेंस रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं कुछ चीजों को लेकर के, जैसे अ, अ, बहुत सारे मजहब और धर्म को लेकर के उनके उनकी बायसनेस दिखाई दी है। अब क्योंकि इमिग्रेशन और हेल्थ को लेकर के उनके ऊपर क्वेश्चनेबल और ऑब्जेक्शनेबल मार्क आ रहे थे जो बिडेन पर, तो उन्होंने क्या किया कि कमला हैरिस को उन्होंने खड़ा किया।
ठीक है।
अब कमला हैरिस को उन्होंने क्यों खड़ा किया, ये बहुत बड़ी बात है। तो ये जानने वाली ये बात है कि 2015 के एक सर्वे रिपोर्ट के हिसाब से यूएस में हिंदू के पॉपुलेशन बहुत बढ़ रहे थे। ये 2015 का सर्वे रिपोर्ट है, वो भी ग्लोबल सर्वे रिपोर्ट है कि अमेरिका में हिंदू पॉपुलेशन इतना बढ़ गया था कि वो लार्जेस्ट फोर्थ फेथ में आ चुका, फोर्थ फेथ में आ चुका।
ठीक है। ठीक है।
अब आती है बात कि हालांकि अभी भी अगर हम पॉपुलेशन हिंदुओं की देखें तो वो वन परसेंट है, ओनली वन परसेंट।
वन।
लेकिन लेकिन अगर हम उठा करके देखते हैं कि 2020 में जो बिडेन और Trump के बीच में जो लड़ाई हुई थी उसमें कितने परसेंट की हार और जीत थी, तो उसमें हम देखेंगे कि जो बिडेन को इलेक्ट्रल वोट जो है वो 51.3 परसेंट मिले थे और Trump को जो मिले थे वो 46.9 परसेंट मिले थे। तो ये वन परसेंट हिंदुओं का वोट जो है वो अभी निखर करके बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो रहा है, क्योंकि अमेरिका का जो इलेक्शन होता है वो 0.5 परसेंट पर भी जीत और हार होती है, 0.5 परसेंट पर भी।
ठीक है। और एक- बिल्कुल।
अभी अभी मैं दूसरे सवाल का जवाब मैं दे दूं, उसके बाद मैं आपका सवाल लूंगी। अब आती है बात कि जो बिडेन ने बिल्कुल तुरुप का इक्का खेला और उन्होंने सोचा कि जो बिडेन पर जितनी भी क्वेश्चनेबल और ऑब्जेक्शनेबल मार्क थे उसको खत्म करने के लिए और हिंदुओं के वोट को अट्रैक्ट करने के लिए उन्होंने कमला हैरिस को खड़ा किया। और कमला हैरिस ने लास्ट सिक्स मंथ से अपने हिंदू एंसेस्टर्स, अपने हिंदू रिलेटिव्स, अपने हिंदू एक्वेंटेंस का उन्होंने प्रचार करना स्टार्ट कर दिया था और उन्होंने कहना स्टार्ट कर दिया था कि उनके जो एंसेस्टर्स हैं वो हिंदुओं से मिल रहे थे। लेकिन बात यहाँ पर आती है कि Trump ने अपने सारे Trump खेल दिए इस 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 हाँ, Trump ने अपने सारे Trump खेल दिए इस इलेक्शन को जीतने के लिए।
<laughs> Trump कार्ड।
हालांकि अगर मैं 2016 का स्टेटमेंट Trump का उठाऊं तो भी वो हिंदुओं के लिए बहुत ज्यादा उनके अंदर इमोशन पाया गया था। मैं 2021 का अगर स्टेटमेंट उठाऊं तो हिंदुओं के लिए उनके अंदर बहुत सारे जज्बात पाए गए थे।
हाँ हाँ बिल्कुल।
लेकिन कमला हैरिस ने अपने एंसेस्टर्स तो बताए हिंदुओं के, अपने ब्लड रिलेशंस तो बताए हिंदुओं के, लेकिन हिंदुओं के पक्ष में उन्होंने एक भी बात नहीं बोली जिससे हिंदू कन्विंस हो सकते थे कि हाँ, कमला हैरिस अगर जीत करके आती हैं और वो प्रेसिडेंट बनती हैं तो वो हिंदुओं के पक्ष में कोई काम करेंगी। इस बीच में Trump ने एक ऐसा Trump खेला कि हिंदू कन्विंस हो गए और हमारे Bharat में, इंडोनेशिया में, उसके बाद बांग्लादेश में, उसके बाद फिर यूएई में बजाफ्ते पूजा रख दिया गया Trump को जीतने के लिए। कल हमारे Bharat में बजाफ्ते कई मंदिरों में Trump के फोटो के साथ पूजा आराधना हुई है, हवन हुआ है कि Trump को जीतना चाहिए।
क्या?
कई ऐसे दृश्य और कई ऐसे विजुअल्स और कई ऐसे इंडियन चैनल पर न्यूज चले हैं जहां पर पंडित जी हैं, मंत महंत हैं, संत हैं, प्रभु जी हैं, गुरु जी हैं, वो लोग बैठ करके Trump के फोटो पर तिलक लगा रहे थे और कह रहे थे कि इसको।
दोस्तों, आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Sohaib Chaudhary के सवालों का बड़ी खूबसूरती से जवाब दिया Bharat की बेटी Nazia Elahi khan जी ने। तो ये video अगर आपको अच्छी लगी है, इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपसे लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.